दोस्तों अगर आप भी चाहते हो अपने YouTube चैनल या Facebook पेज बर किसी दूसरे की लाइब स्ट्रीमिंग को या दूसरे के वीडियो को लाइब करना तो आज का वीडियो आपके लिए है या आपने देखा हो गए जैसे कोई लाइब इवेंट हो रहा होता है कहीं मंदर से कोई लाइब हो रहाता है मंदर के लाइब दर्शन हो रहे होते हैं मक्का मदीना से कोई लाइब स्ट्रीमिंग चल रही होती है और आप चाहते हो उस लाइब स्ट्रीमिंग को अपने YouTube चैनल पर लाइव करना या अपने Facebook पेज़ पर लाइव करना तो आज के वीडियो में आपको ये बताने जा रहा हूँ लेकिन यहाँ पर मैं आपको सबसे पहले एक चीज किलियर कर देता हूँ अगर आप किसी के भी वीडियो को या किसी की लाइव स्टीमिंग को अपने चैनल या Facebook पेज़ पर लाइव कर रहे हो तो उसमें आपको पहले चेक कर लेना है कि बहाँ पर कोई भी copyright किलेम बगएरा वो बंदा ना दे ये सारी चीज हैं आपके अपने रिस्क पर होगी आपको पता कर लेना है कि भीया वो आपको copyright किलेम तो नहीं दे रहा है आज के वीडियो में आपको सिर्फ ये बताने जा रहा हूँ कि ये काम आप कैसे कर सकते हो copyright बगएरा का मेरी कोई भी जिम्मेदारी नहीं है वो आपको खुद चेक करना होगा कि वहाँ से आपको कोई भी copyright किलेम बगएरा इस तरह के issue ना आए तो आईए सीखते हैं कैसे हम अपने YouTube चैनल पर किसी दूसरे की live streaming को या उनके वीडियो को live कर सकते हैं तो यहाँ पर आपको अपना YouTube चैनल ओपन कर लेना है YouTube चैनल में ऊपर की साइड यहाँ पर एक create का बटन आ रहा है इस पर click कर दीजिए उसके बाद go live पर click कर दीजिए live control room open हो जाएगा यहाँ पर आपको तीन option दिखाई देंगे stream, wavecam और manage आपको stream पर click कर देना है अब यहाँ पर आपको अपनी live streaming का title लिख देना है, मैंने यहाँ पर लिख दिया है 3D, Shine, Darshan, Live उसके बाद यहाँ पर description दे देना है यहाँ से आपको visibility set करनी है, public करना है, private करना है, वो आप यहाँ से कर सकते हो इसके बाद आपको अपना यहाँ पर thumbnail लगा देना है, जो भी आप live stream का thumbnail रखना चाहो, वो यहाँ से लगा सकते हो जो भी playlist आपको select करनी हो, playlist यहाँ से select कर सकते हो, यह सारी चीज़ है करने के बाद नीचे की तरफ आप जाओगे तो यहाँ पर आप अपने live streaming के tag वगएरा यहाँ पर लगा सकते हो, इसके बाद यहाँ पर date वगएरा, सारी detail आपको यहाँ पर fill कर देनी है और उसके बाद save के button पर click कर देना है, यहाँ पर save के button पर जैसी आप click करोगे, यहाँ पर आपको इस side बहुत सारे options दिखाई देते हैं, यहाँ पर आपको एक option दिखाई देगा, stream की, इस stream की को आपको यहाँ से copy कर ले रहा हूँ, यहाँ से stream की copy करने के बाद आपको अपन OBS Studio open कर लेना है, अगर आपने अभी तक OBS Studio इस्तेमाल नहीं किया है, तो सबसे पहले आपको अपने PC पर OBS Studio का software install कर लेना है, OBS Studio का link मैंने वीडियो के description में दे रखा है, तो जैसी आप उस link पर click करोगे, आप OBS Studio की इस website पर पहुंच जाओगे, यहाँ से आपको Windows पर click करन और OBS Studio का software अपने PC पर install कर लेना है, तो जब आप OBS Studio को अपने PC पर install कर लेते हो, OBS Studio को इस तरह से दिखाई देता है, मैंने पहले ही यहाँ पर इसे install कर रखा है, OBS Studio के बारे में अगर आपको नहीं पता है, अब सीखना चाहते हो, तो इसकी बहुत सारी वीडियो पहले ही मैंने पने चैनल पर upload कर रखी है, उन वीडियो को जाकर आप देखकर OBS Studio को भी सीख सकते हो, फिलाल मैं यहाँ पर बहुत ज़्यादा इसके बारे में बताने वाला नहीं हूँ, तो इसके लिए सबसे पहले जो हमने stream की copy करी थी, उस stream की को हमें OBS Studio के अंदर लाना है, यहा हम यहाँ पर paste कर देते हैं, उसके बाद apply पर click कर दीजे और ok पर click कर दीजे, यह हमारी setting यहाँ की हो गई, और अब मैं आपको दिखाता हूँ, YouTube पर एक live streaming चल रही है, उस live streaming को मैं यहाँ पर अपने channel पर कैसे लाओंगा, वो मैं आपको दिखा देता हूँ, तो यहाँ पर आप देख रहे हो, YouTube चैनल पर एक live streaming चल रही है, live स्रीडी साइबाबा टेंपल से यह live streaming चल रही है, आप देख रहे हो, 105 watching है यहाँ पर और यह live streaming यहाँ पर चल रही है, तो यहाँ पर मैं आपको एक बाद फिर से बता दे रहा हूँ कि इस तरह से किसी की भी अगर live streaming चल र लेना है, तो मान लीजिए यह live streaming यहाँ पर चल रही है, और इस live streaming को मैं अपने channel पर live दिखाना चाहता हूँ, तो मैं कैसे करूँगा, इसके लिए simple सा तरीका यह है, यह जो live streaming यहाँ पर चल रही है, नीचे की side आप देखोगे, हर वीडियो के नीचे एक share का option आता है, share पर आप किलिक कीजिए, उसके बाद यहाँ पर नीचे की side आपको एक link दिखाई देगा, यहाँ पर आप देख रहे हो जो link दिखाई दे रहा है, इसे आपको copy कर लेना है, copy कर लीजिए इसे, उसके बाद इसको हम minimize कर देते हैं, ठीक है, अब हम बापस आगए अपने OBS studio पर, O browser पर किलिक करने के बाद, यहाँ पर आप इसका कोई भी नाम दे दीजिए, यहाँ पर दे दिया sign दर्शन, और उसके बाद इसे हम OK पर किलिक कर देंगे, यहाँ से आप OK कीजिए, जैसे ही आप यहाँ पर OK करोगे, इस तरह से फिर से एक pop-up window open हो जाएगी, अब आपको य लाइब चल लई थी, उस लाइब का जो हमने copy किया था URL, उस URL को यहाँ पर हमें paste कर देना, इसे मैं paste कर देता हूँ, उसके बाद यहाँ आप देख रहे हो width और height का option आ रहा है, तो इसे हमें अपनी live streaming के according कर देना है, कर देनी है 1920, height कर देनी है 1080, और उसके बाद यहाँ पर audio को भी control कर पाऊगे, तो यहाँ पर इसे आपको tick कर देना है, उसके बाद फिर से नीचे की side जाओँगे, अब यहाँ पर आपको कुछ भी नहीं करना है, यहाँ आपको कुछ नहीं करना, इसके बाद सीधा आपको OK के button पर click कर देना है, अब जैसे आप OK के button पर click करोगे, आप देख रहे हो, ये वाली जो हमारी live streaming थी, वो यहाँ पर आने लगेगी, अभी यहाँ पर advertisement चल रहा है, अब इसके अंदर सबसे अच्छी यह चीज है, कि यहाँ पर OBS से ही, मलब आपको अब उस website पर नहीं जाना, जो live streaming वहाँ चल रही थी, उस पर कहीं नहीं जाना, add को exit कर पाओगे, यहाँ से skip add कर दो, अब आप देखोगे, आपकी live streaming यहाँ पर आ गई है, अब उसके बाद cross के button पर click कर दो, यहाँ पर अब हमें इसे resize करना होगा, यानि जो केवल जो video चल ला है, यह वाला जो हिस्सा है, इसी को हम show करना चाहते, तो उसके लिए हम इसे crop कर देंगे, इसे crop करने के लिए आपके keyword पर जो alt key होती है, alt, उसे आपको hold करके रखना है, दवा के रखना है, और अपने mouse से इस तरह से cut कर देना है, जो भी हिस्सा आपको चाहिए, वो हिस्सा आपको रखना है, बाकी का आपको इस तरह से cut कर देना है, हर side से जो हिस्सा आ नहीं चाहिए वो आपको यहां से cut कर देना है ठीक है यह मैंने यहां से cut कर दिया और उसके बाद यहां पर आप देख रहे हो जो sign दर्शन यानि जो हमारा browser है इस पर आपको right click करना है इसके बाद right click करने के बाद यहां पर आपको एक option दिखेगा transform इस पर cursor लेके जाईए और आगे की side आप देखोगे यहां पर एक option आएगा fit to screen fit to screen पर click कर दीजे अब आप देखोगे यह हमारी पूरी screen पर fit आगया है अब नीचे आप देख रहे हो यहां पर थोड़ा सा जो portion होता है यहां पर अगर आपको कोई भी अपना text बगेरा चलाना है कुछ भी लिखना है पूंप भी आप लख सकते हो तो मैं यहां पर प्लस के बटन पर click करूंगा उसके बाद यहांपर text text का जो option आ रहा है इस पर click करेंगे इसके बाद ok पर click करेंगे यह आँपेOK पर click कर दीजे उसके बाद ok पर click का आप यहां पर जो text का option आ रहा है, यहां पर आप कोई भी text लिख दीजिए, मैं यहां लिख देता हूँ, मैंने यहां पर लिख दिया, cd, sign, darsan, live, यह text मैंने यहां पर लिख दिया है, उसके बाद नीचे की side आप देखोगे, यहां पर background color का option आ रहा है, यहां से हम background मैं select कर ले रहा हूँ, तो यहां से मैं red color select कर लेता हूँ, background का color हम red लखेंगे, उसके बाद जो background opacity है, इसको हम बढ़ा देंगे, इसे मैं कर देता हूँ red, तो आप देख रहे हो, पूरा इस तरह का यह हो गया है, और उसके बाद simple सा ok पर click कर देंगे, अब आप देखोगे, यह हमा यहां पर आ गया, इसको हम resize कर देंगे, छोटा कर देंगे और इसे fit कर देंगे, तो यह text को हमने यहां पर बठा दिया, यह text आप देख रहे हो, यहां पर आ गया, और उसके बाद अब आपको क्या करना है, यह जो text है, इस पर right click कीजे, उसके बाद filters पर click कीजे, इसके लोड़ा सा आपको आगे बढ़ाना है जिससे ये टैक्स हमारी स्क्रॉल करने लगेगी जितनी स्पीड आपको बढ़ानी है कम करनी है वो आप कर सकते हो तो मैं इसको इसकी स्पीड को मैंने इतना कर दिया उसके बाद अब हम किलोज करेंगे से अब आप देख सकते हो जो हमा का वीडियो है जो वहाँ पर चलंगे उसकी है यहाँ पर आ रही है इस ओडियो को आप यहां से कम ज़्यादा करना हो वो भी आप कर सकते हूँ यहाँ अपर आप देख सकते हो obs studio हमारी सारी सेटिंग वो चुक है जो शीम्लिद दूसरे चैनल पर चल रही है वो वो हमारे obs जैसी आप यहाँ क्लिक करोगे आपकी live streaming यहाँ पर आने लगेगी आपके live control room पर कुछी second में दिखाई देने लगेगी तो यहाँ पर आप देख सकते हो जो live streaming हमने start की थी वो हमारे channel पर यहाँ पर दिखाई दे रही है इसी तरह से मालजी आप चाहते हो कि facebook पर कोई वीडियो है या फिर कोई live video है, live event है उसे आप live करना चाहते हो अपने YouTube channel या फिर अपने facebook page पर तो उसे भी आप इसी तरह से कर सकते हो आप यहाँ देख सकते हो मालजी ये video यहाँ पर facebook पर पड़ी हुई है Facebook page पर ये वीडियो है इस वीडियो को मैं चाहता हूँ live करना तो उसके लिए आपको क्या करना होगा simple सा किसी भी वीडियो के नीचे आप जाओगे वहाँ पर आपको नीचे एक share का option दिखाई देता है share के button पर click कीजे इसके बाद यहाँ पर आपको copy link यहाँ पर copy link पर click कर दीजे यह link आपका copy हो गया उसके बाद आपको Facebook को बंद कर देना है Facebook page को हम बंद कर देते हैं हम आगए बापस अपने OBS studio पर अब यहाँ पर आप देख रहे हो sources का option आ रहा है तो यहाँ पर sources के अंदर जो हमने browser add किया था उसी पर हम click करेंगे यहाँ मैं double click करेंगे और उसके बाद इस browser का URL है इसे मैं change कर देता हूँ इस URL की जगे पर जो Facebook से हमने अभी copy किया था URL उसे हम यहाँ paste कर देते हैं मैं इसे paste कर दे रहा हूँ और उसके बाद बाकी सारी चीज़ा ऐसी रहने देते हैं सारी setting हमारी यही रहेंगी उसके बाद OK कर देंगे अब आप देखोगे कुछी second में जो Facebook पर हमारा वीडियो था वो यहाँ पर दिखाई देने लगेगा यहाँ आप देख रहे हो Facebook पर जो वीडियो चला था वो यहाँ पर show होने लगा है देख पा रहे होगे इसे हम interact पर click करेंगे और जैसी आप interact पर click करोगे इसे आप यहाँ से full screen भी कर सकते हो मैं इसे यहाँ से full screen कर देता हूँ यह देखिए यह वीडियो हमारी यहाँ पर full screen हो गई उसके बाद इसे बंद करेंगे और फिर से हम इसे resize कर लेंगे तो Facebook पर जो हमारी वीडियो चल लई थी वो वीडियो हमने यहाँ पर OBS studio में add कर दी है उसके बाद आपको start streaming पर click कर देना है जैसी आप start streaming पर click करोगे आपकी live streaming आपके YouTube चैनल या फिर Facebook पर आप live करना चाते हो तो Facebook पर भी इसी तरह से आप live कर सकते हो तो दोस्तो इस तरह से आप भी बहुत ही आसानी से अपने YouTube चैनल या Facebook पेज़ पर किसी दूसरे की live streaming या उसके वीडियो को live कर सकते हो अगर आपका कोई भी question हो कोई भी आप comment box में comment करके पूछ सकते हो आज के वीडियो में इतना ही दोस्तों मिलते हैं अपने next वीडियो में तब तक के लिए जैहिन वंदे मातरम